असलामों अलेकुम मेरा नाम डॉक्टर सेदा जमीला अली तिर्मजी है मैंने MBBS किया हुआ है और ENT में FCPS मैं फैसलाबाद की पहली female FCPS in ENT हूँ मैंने MBBS और अपनी ट्रेनिंग जो के FCPS की है किया है फैसलाबाद Medical University से University of Health Sciences जिसके अंडर मोर दें 22 Medical Colleges और Universities हैं मैं उसमें भी सेकिंड आई हूँ और मैं फोर्थी और फाइनल येर में 300 से जाहिद बच्चों मैं फर्स्ट आई हूँ मेरे पांच से जादा पेपर्स पब्लिश हो चुके हैं जिन में से दो इंटरनाशनल आर्टिकल्स हैं जो कि इंटरनाशनल जर्नल आफ ऑटो राइनो लेरिंजॉलोजी में भी शामिल है 2022 के अंदर इसके इलावा मैंने 20 से जादा पेपर्स, केस टडीज और केस रिपोर्ट नैशनल और इंटरनाशनल फॉरम पे डिलिवर कर चुकी हूँ आज कल मैं अबवा मेडिकल युनिवरस्टी में असिस्टन प्रफेसर के तौर पे काम कर रही हूँ जहां मैं स्टूडन्स को पढ़ाती हूँ 30 और 40 मेबियस में उसके लावा वाड़ क्लासिस लेती हूँ, OPD करती हूँ और सरजरीज करती हूँ जो सरजरीज में कर सकती हूँ उसमें हैं टॉंसल की सरजरी जिसे गले का गदूत कहते हैं नाग की हड़ी, सेप्टोप्लास्टी, नाग की खुबसूरती, राइनोप्लास्टी, कान से रेशा, मेस्टॉइट सरजरी, इसके इलावा दीगर भी मसाइल जैसे के नजला, जुकाम, केरा, इस चपके भी हम इलाज करते हैं किसी मरीज को चक कर आ रहे हों, जिसकी वह से उलकिया आ रही हों, उसका भी इलाज करते हैं कोई बच्चा है जो के सुन नहीं पा रहा, या उसना भी बोलना नहीं सी का, तीन चार साल का हो गया, या एक साल का भी हो गया, हमारे पास लायता के हम उसकी तश्कीश कर सकें लायलोईशन हो रही है, हमारे पास टेमपैनोग्राम है, और योग्राम है, ताके आपको कहीं और जाके समात का टेस्क ना करना पड़े, और हमारे पास वीडियो रिकॉर्ड और हमारे पास डिजिटल रिकॉर्ड है आपका, कि अगर आप फाइल ना लाएं, तब भी हमारे बस आपका record मौजूद है ताके आपकी तश्वीश में और आपके लाज में किसी भी किसम की देरी ना हो अगर आप भी हमसे कोई बात पूछना चाते हैं तो आप दिये गए नंबर पे time लें और हमसे मशवरा करें और अगर आपके या आपके किसी भी जानने वाले को ना कान गले की कोई भी मिमारी है या खच्चा है तो जरूर दिये गए नंबर पे कॉल करें ताके हम आपका बहतर तश्वीश कर सकें आपको वक्त पे तवाइदे का बता सकें और अगर उससे भी लाज ना हो तो अच्छा और बहतरीन सैटप के साथ आपकी सरजरी हो सकें ताके आप और आपके जानने वाले बगएर किसी भी मारी के एक अच्छी जिंदगी गुजार सकें शुक्रिया